Hello friends, welcome to our channel Study Basic. In this video we will start a new chapter of Icse class X maths. So the chapter is trigonometry. Okay, देखिए Trigonometry यहाँ पे दो वर्ड से मिलकर के बना है, एक triangle एक Geometry. Triangle में आपको यहाँ पे स्पेशली Right angle triangle पढ़ना है, Geometry में यहाँ पर आपको क्वाड्रेंट पढ़ने हैं। क्वाड्रेंट हम आगे आने वाले वीडियोज में डिस्कस करेंगे, जैसे जैसे एक्सरसाइज होती जाएंगी इसकी। एक्स एक्सिस यहाँ पे और वाई एक्सिस दो होते हैं। एक्स एक्सिस यहाँ पे पॉजिटिव एक्स एक्सिस इसको कहेंगे, इसको पॉजिटिव वाई एक्सिस कहेंगे। ये माइनस यानी ये नेगेटिव एक्स एक्सिस है और ये नेगेटिव वाई एक्सिस है। चार क्वाड्रेंट्स होते हैं, first quadrant, second quadrant, third, fourth, ऐसे होता है। फर्स्ट क्वाड्रेंट में दोनों पॉजिटिव वैल्यू होती है, यहाँ पे माइनस प्लस होगा, यहाँ माइनस माइनस होगा, यहाँ प्लस माइनस होगा। इन सब के बारे में हम आगे डिटेल में डिस्कस करेंगे कि क्यों होगा प्लस प्लस और क्यों होगा माइनस प्लस, इन आगे आने वाले वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। यहाँ पर हम बात करते हैं ट्रिग्नोमेट्रिक ratio की, और ट्रिग्नोमेट्रिक ratio में triangle अगर जैसे सबसे इम्पोर्टेंट रोल प्ले करेगा। अब triangle में Right angle triangle, लेकिन triangle की Basic अगर हम कॉन्सेप्ट जानें तो triangle सिक्स टाइप्स के होते हैं, ठीक है, टोटल सिक्स टाइप्स के होते हैं, लेकिन उनको दो पार्ट्स में डिवाइड किया जाता है, एक on the basis of angle और दूसरा होता है on the basis of sides. On the basis of angles में थ्री होते हैं और on the basis of sides में भी थ्री होते हैं। On the basis of angle में right angle triangle, acute angle triangle, obtuse angle triangle होता है। और जो sides में होते हैं Equilateral triangle होते हैं जो थ्री sides इक्वल होती हैं, Isosceles triangle होते हैं जिसमें टू sides इक्वल होती हैं, Scalene triangle होते हैं किस जिसमें नो sides इक्वल होती हैं, कोई भी sides इक्वल नहीं होंगी। ट्रिग्नोमेट्रिक ratio के बारे में अगर बात करें तो ratio की कोई यूनिट नहीं होती है, जैसे कि मैंने एग्जांपल में लिख रखा है। अगर मैं एग्जांपल लूँ तो थ्री मीटर फोर मीटर अगर कोई भी एग्जांपल ले सकते हैं, तो यहाँ मीटर से मीटर कैंसिल हो जाता है, कैंसिल आउट हो जाता है, तो थ्री टू फोर ऐसे ratio बन जाते हैं। उसके बाद ये रियल नंबर्स होते हैं, और ratio किस पे होगा तो इनकी रिलेशनशिप कैसे होती है, कोई भी जैसे क्वांटिटी हो, चाहे अमाउंट हो या साइज हो, तो दो या दो से ज़्यादा की अगर आपकी क्वांटिटी है, अमाउंट है, साइज है, वो भी सेम होनी चाहिए तो ratio होगा। अब ऐसे नहीं कर सकते कि जैसे हम आप, आपकी एज को अपने ड्रेस से कंपेयर करें, ऐसा कोई ratio नहीं होगा। अगर हमारी एज है तो आपकी भी एज से ही कंपेरिजन होगा और उसी को हम ratio में कन्वर्ट करते हैं। यहाँ पर ट्रिग्नोमेट्रिक ratio में आप सिक्स डिफरेंट ट्रिग्नोमेट्रिक ratio हम इसमें देखेंगे। तो रिलेशनशिप अब देखिए sine theta, sine theta is equal to क्या होगा, परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनस होगा। अब एक हम यहाँ पे बना दे रहे हैं Right angle triangle छोटा सा, जैसे मैंने इसको थीटा बताया था, तो थीटा के सामने वाली साइड जो होती है वो परपेंडिकुलर होती है, 90 डिग्री के सामने साइड जो होती है वो हाइपोटेनस होती है और ये बेस होता है। तो यहाँ पर जो साइन थीटा है, sine theta is equal to perpendicular upon hypotenuse, cos theta is equal to base upon hypotenuse and tan theta is equal to perpendicular upon base. और इसका जस्ट रेसिप्रोकल हो जाएगा उल्टा, क्या, एच बाई पी, यानी hypotenuse upon perpendicular cosec theta हो जाएगा, सेक थीटा जो हो जाएगा हाइपोटेनस अपॉन बेस और कॉट थीटा हो जाएगा बेस अपॉन परपेंडिकुलर। इसका जस्ट देख सकते हैं। ये मैं उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों को लर्न होगा क्योंकि ये नाइन्थ में भी पढ़ाया गया है, लेकिन मैं फिर भी बता दे रहा हूँ, ये बहुत फेमस है P B P H H B, यानी पाकिस्तान भूखा प्यासा हिंदुस्तान हरा भरा। ये एक ट्रिक है, आप चाहो तो लर्न कर सकते हो ऐसे भी, अदरवाइज आपको वैसे लर्न होगा, ये मैं उम्मीद करता हूँ। रिलेशन बिटवीन ट्रिग्नोमेट्रिक ratio, ठीक है। अब क्या होगा, ये कैसे आया, तो इस, इसी के अकॉर्डिंग आया sine theta is equal to one upon cosec theta. आप जैसे देख सकते हो यहाँ पे पी बाई एच है, इसको रिसिप्रोकल कर देंगे तो एच बाई पी हो जाएगा, ठीक है। Cos theta is equal to one upon sec theta, यहाँ पे भी देखिए बी बाई एच है तो ये एच बाई बी हो गया, ठीक है। And tan theta is equal to one by cot theta, तो ये cot theta is equal to देखिए पी बाई बी है और ये बी बाई पी है, ये हो गया। यहाँ से हम देखो क्या कर सकते हैं, sine theta is equal to one upon cosec theta आपको जैसे पता है, तो आप क्या करोगे, इन ये डिवाइड में है, इधर जाने के बाद मल्टीप्लाई में हो जाएगा, तो हम यहाँ सिंपली इससे हम एक और फार्मूला को डिराइव कर सकते हैं, sine theta into cosec theta is equal to one, ठीक है। बहुत बेसिक ही फार्मूले होते हैं, उससे बहुत सारे फार्मूले बनते हैं, आगे अभी हम जानेंगे इस वीडियो में। Cos theta is equal to one upon sec theta लिखा, यहाँ ये डिवाइड में इधर जाने के बाद मल्टीप्लाई में हो जाएगा, तो cos theta into sec theta is equal to one हो जाएगा, क्योंकि ये इसके साथ मल्टीप्लाई होकर के। यहाँ पे देखिए भी सेम वही condition, tan theta into cot theta is equal to one. दूसरा क्या है, क्वोशेंट रिलेशन में, तो क्वोशेंट रिलेशन जैसे कि sine theta upon cos theta is equal to tan theta. अब ये कैसे होता है देखिए, sine theta by cos theta लिखा हुआ है, साइन थीटा की वैल्यू क्या होती है, जो ratio परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनस होती है, cos theta base upon hypotenuse होती है। अब यहाँ साइन थीटा कॉस थीटा से डिवाइड हो रहा है ना, तो हम ये डिवाइड का साइन लगाएंगे, और जब हमें पता है कि डिवाइड को हम जब डिवाइड करते हैं तो क्या करते हैं, मल्टीप्लाई करने के बाद उसी में रिसिप्रोकल कर देते हैं। तो हमने सेम वही किया, perpendicular upon hypotenuse multiply by hypotenuse upon base. यहाँ एच से एच कैंसिल आउट हो जाएगा तो पी बाई बी, बी बचेगा, और पी बाई बी आप लोगों को पता है कि क्या होता है, टेन थीटा होता है, तो ये चीज़ है। Similarly cos theta by sine theta, ऐसे कॉट थीटा आ जाएगा। Cos theta by sine theta, cos theta की वैल्यू क्या होती है, बेस अपॉन हाइपोटेनस, और साइन थीटा का ratio क्या हो जाएगा, परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनस। यहाँ पे भी बी बाई एच और डिवाइड को मल्टीप्लाई में करेंगे तो फिर हम रिसिप्रोकल कर देंगे। रिसिप्रोकल हमेशा याद रखना डिवाइड के राइट साइड वाले हम वैल्यू को करते हैं, तो यहाँ पी बाई एच है, इसको हम एच बाई पी कर देंगे, और यहाँ एच से एच कैंसिल आउट होगा तो ये बी बाई पी आ जाएगा।
उसके बाद इसको देखते हैं, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है आप लोगों के लिए, बहुत इंपॉर्टेंट है ये स्क्वायर रिलेशन। तो sine square theta plus cos square theta is equal to one हमें इसमें देखना है। Cosec square theta minus cot square theta is equal to one and sec square theta minus tan square theta is equal to one. ये कैसे आया हम देखते हैं आगे। आपको पता है एक पाइथागोरस थ्योरम कि P square plus B square is equal to H square होता है, मीन्स परपेंडिकुलर स्क्वायर और base square is equal to hypotenuse square होगा। सिंपली अगर हम सपोज करो कि अगर मैं सबको एच से डिवाइड कर दूं, यानी एच स्क्वायर से डिवाइड कर देता हूं, यानी हाइपोटेनस से डिवाइड करता हूं, तो पी बाई एच, यहाँ भी एच स्क्वायर हो जाएगा, यहाँ भी एच स्क्वायर हो जाएगा। तो इसको हम होल में कर देंगे तो पी बाई एच का होल स्क्वायर और प्लस बी बाई एच का होल स्क्वायर, और ये कट जाएगा तो वन आ जाएगा। अभी बताया गया है जैसे पी बाई एच क्या होता है, साइन थीटा, तो यहाँ साइन स्क्वायर थीटा हो जाएगा। और बी बाई एच क्या होता है, कॉस थीटा, तो कॉस स्क्वायर थीटा हो जाएगा क्योंकि यहाँ स्क्वायर लगा है, और वन। तो यहाँ ये प्रूव हो गया कि sine square theta plus cos square theta is equal to one होता है। अब इसके आगे अगर हम देखें तो इसी से हम देखो कई सारे फार्मूले बनाएंगे। देखो कैसे, अगर हम साइन स्क्वायर थीटा है और इस कॉस स्क्वायर थीटा को वन की साइड में ले आएंगे तो ये प्लस में है, इधर जाके माइनस में हो जाएगा। तो सिंपली क्या हो जाएगा, sine square theta is equal to one minus cos square theta, एक और फार्मूला बन गया। उसके बाद सिमिलरली ऐसे कर सकते हैं, कॉस स्क्वायर थीटा है, साइन स्क्वायर थीटा को हम यहाँ पे ले आएंगे तो cos square theta is equal to one minus sine square theta हो जाएगा। फिर अगर हम देखें तो sine square theta is equal to one minus cos square theta है, अगर हम इस स्क्वायर को यहाँ पे ले आएंगे तो ये रूट में हो जाएगा, तो sine theta is equal to root one minus cos square theta, और similarly cos theta is equal to root one minus sine square theta. तो ये चीज़ क्लियर हो गई होगी। नेक्स्ट देखते हैं, तो नेक्स्ट में क्या है, फिर से हम वही पाइथागोरस थ्योरम लिखेंगे, P square plus B square is equal to H square. अब इस बार हम बी स्क्वायर से डिवाइड करते हैं सबको, B square B square B square. तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, P square plus B by B square क्या हो जाएगा, पी बाई का होल स्क्वायर हम लगा देंगे, ये कैंसिल आउट हो जाएगा तो वन बचेगा, यहाँ एच बाई बी का होल स्क्वायर हो जाएगा। ओके, अब पी बाई बी का होल स्क्वायर यानी पी बाई बी क्या होता है, परपेंडिकुलर अपॉन बेस, यानी टेन थीटा, तो टेन थीटा में टेन स्क्वायर थीटा हो जाएगा, tan square theta plus one is equal to sec square theta. तो ये चीज़ हो गई। अब इस टेन स्क्वायर थीटा को अगर हम इधर लाएंगे तो क्या हो जाएगा, sec square theta minus tan square theta, क्योंकि ये प्लस में है तो ये आकर के इधर माइनस में हो जाएगा, तो sec square theta minus tan square theta क्या हो जाएगा, वन हो जाएगा। सिंपली अब हम दूसरा अगर उसी तरीके से देखें तो हम क्या कर सकते हैं यहाँ पे, जैसे इस सेक स्क्वायर थीटा को यहीं पे रहने दें और इस प्लस वन को यहाँ पे इधर ले आते हैं, तो क्या हो जाएगा, tan square theta is equal to sec square theta minus one. ठीक है, देन अब वही करेंगे, सेक स्क्वायर थीटा की वैल्यू अभी हमने क्या जानी, tan square theta plus one होती है, तो हम क्या करेंगे, सेक थीटा को अंडर रूट जब कर देंगे तो सेक थीटा को की वैल्यू हो जाएगी under root tan square theta plus one, और सिमिलरली टेन थीटा की वैल्यू भी हो जाएगी under root sec square theta minus one.
उसके बाद हम देखते हैं क्या होगा। अब फिर से हम पाइथागोरस थ्योरम लिखते हैं, P square plus B square plus is equal to H square. तो यहाँ पे अब की बार हम पी स्क्वायर से डिवाइड कर रहे हैं, तो पी स्क्वायर प्लस यहाँ भी पी स्क्वायर, यहाँ भी पी स्क्वायर, तो ये कैंसिल आउट होकर के वन आ जाएगा और बी बाई पी का होल स्क्वायर लग जाएगा यहाँ पे, और ये एच बाई पी का होल स्क्वायर हो जाएगा। ठीक है, तो हमें पता है कि वन तो बी बाई पी क्या होता है, कॉट होता है, तो कॉट स्क्वायर थीटा हो जाएगा is equal to H by P क्या होता है, कॉसेक स्क्वायर थीटा, यानी कॉसेक थीटा होता है, उसका स्क्वायर लगा देंगे तो कॉसेक स्क्वायर थीटा हो जाएगा। तो एक ये फार्मूला हो गया। यहाँ से दूसरा हम देखें तो cosec square theta minus cot square theta is equal to one. इसको क्या करेंगे, इस कॉट स्क्वायर थीटा को इधर शिफ्ट कर देंगे। देन अगर हम बात करें कॉट स्क्वायर थीटा को, तो हम यहीं से जैसे इस वन को हम इधर ले आएंगे तो क्या हो जाएगा, cosec square theta minus one, क्योंकि ये माइनस में आ जाएगा। तो अब सिमिलरली क्या करेंगे, कॉट थीटा, यानी कॉट थीटा की वैल्यू क्या होगी, cosec square theta minus one था, तो यहाँ अंडर रूट हम इधर कर देंगे तो under root cosec square theta minus one हो जाएगा। और कॉसेक थीटा की वैल्यू क्या हो जाएगी, तो कॉसेक स्क्वायर थीटा की value one plus cot square theta थी, तो यहाँ पे अंडर रूट हम इसको इधर शिफ्ट कर देंगे, स्क्वायर को यहाँ अंडर रूट हो जाएगा तो one plus cot square theta हो जाएगा। ओके, तो अभी तक जो हमने पढ़ा है उसको अब हम रिकॉल करते हैं। ठीक है, तो जैसे कि अब अभी तक आपको ये चीज़ें क्लियर हो गई होंगी कि sine square theta plus cos square theta is equal to one कैसे आया, cosec square theta minus cot square theta is equal to one कैसे आया, sec square theta minus tan square theta is equal to one कैसे आया। ठीक है, अब ये इससे फिर मैंने कई सारे फार्मूले डिराइव किए थे, वो आप पीछे जा कर के देख सकते हो। ठीक है, तो वो कैसे होंगे। अब मैंने रिसिप्रोकल बताया था, तो sine theta is equal to one upon cosec theta होता है। ऐसे हम उसको ये भी लिख सकते हैं कि cosec theta is equal to one by sine theta, और ये बता चुका हूँ कि sine theta into cosec theta is equal to one होगा। क्यों होगा कि ये इधर जा कर के मल्टीप्लाई में हो जाएगा। ऐसे क्या हो जाएगा, cos theta is equal to one by sec theta, और इसी को हम लिख सकते हैं sec theta is equal to one by cos theta, और फिर से cos theta multiply by sec theta is equal to one. Similarly tan theta is equal to one by cot theta हो जाएगा। कॉट थीटा की value one by tan theta भी होगी, क्योंकि जस्ट उल्टा इधर भी हो जाएगा, और tan theta multiply by cot theta is equal to one हो जाएगा। फिर क्वेश्चन की बात है तो sine theta by cos theta is equal to tan theta, और cos theta by sine theta is equal to cot theta. ये आपका ट्रिक है याद करने के लिए, पाकिस्तान भूखा प्यासा, हिंदुस्तान हरा भरा, यानी या डायरेक्ट ऐसे भी याद कर सकते हो P B P H H B. ठीक है, तो ये ऐसे चलता है, यहाँ ये साइन है, ये कॉस टेन, ठीक है, फिर ये कॉट, फिर सेक एंड कॉसेक, ऐसे sine cos tan cot sec cosec, इसको याद करने का तरीका ऐसे है। अब इसमें क्या करोगे, जैसे sine cot sine cos tan है, और जब हम यहाँ पहुँचेंगे कॉट तो कॉट को ऐसे पढ़ेंगे बेस अपॉन परपेंडिकुलर, यहाँ हाइपोटेनस अपॉन बेस, यहाँ हाइपोटेनस अपॉन परपेंडिकुलर, और जब इधर रहेंगे तो perpendicular upon hypotenuse, base upon hypotenuse और परपेंडिकुलर अपॉन बेस।
तो ये कुछ Basic कॉन्सेप्ट थे जो आपको आने चाहिए, और इसके बाद भी हम आने वाले वीडियो में बहुत सारी कॉन्सेप्ट सीखेंगे क्वेश्चन के साथ साथ, जिसके लिए आपको मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना होगा, बेल आइकन को भी प्रेस करना होगा, जिससे कि मेरे बनाई हुई सारी वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिल सकें। ओके, सो अगर ये आपको वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए। ओके फ्रेंड्स, सो हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.